आखिर प्लूटो ग्रह के साथ क्या हुआ? 2006 से पहले हम सभी को प्लूटो ग्रह के बारे में पढ़ाया जाता था, जिसमें हमें कुल मिलाकर नौ ग्रह के बारे में बताया जाता था, लेकिन उसके बाद हमें केवल आठ ग्रह के बारे में ही बताया जाता है। प्लूटो को एस्ट्रोनॉमिकल कम्युनिटी द्वारा ग्रह नहीं माना जाता है। तो आखिर प्लूटो का क्या हुआ? देखिए 2006 से पहले अंतर्राष्ट्रीय एस्ट्रोनॉमिकल संघ यानी आईयू के पास आखिर ग्रह क्या है, इसकी कोई ठोस डेफिनेशन नहीं थी। लेकिन 2006 में आईएयू तीन क्राइटेरिया के आधार पर एक परिभाषा बनाया। पहला, किसी भी ग्रह को सूर्य की परिक्रमा करनी चाहिए। दूसरा, ग्रह का गुरुत्वाकर्षण खिंचाव इतना मजबूत होना चाहिए कि वह एक स्फेयर का आकार ले सके। और तीसरा है कि ग्रह इतनी विशाल होनी चाहिए कि उसकी कक्षा से मलबा साफ हो सके। मरकरी से लेकर नेपच्यून तक सभी ग्रह इन तीन क्राइटेरिया पर खरे उतरते हैं, लेकिन प्लूटो इन क्राइटेरिया को फॉलो नहीं करता है और इसीलिए प्लूटो को एक ड्वार्फ प्लैनेट बताया गया है।